Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. बात करेंगे IRCTC के बारे में, जो कि फाइनली जिस बात का डर था वो ही हुआ फ्रेंड्स। फाइनली 15% का लोअर सर्किट देखने को मिल गया, जो कि सुबह में ओपनिंग तो काफ़ी शानदार देखने को मिली, 6400 के आसपास का हाई बना और वहां से हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली है। और इस गिरावट के पीछे दो बड़ी खबरें निकल के आई है, जिसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे और नेक्स्ट क्या पॉसिबल लेवल और टारगेट देखने को मिल सकते हैं, कौन सा लेवल जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, जो कि बड़ी गिरावट देखने को मिली है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे छोटे मोटे सपोर्ट लेवल काम नहीं करेंगे, बड़ा सपोर्ट लेवल ही इस गिरावट को संभाल पाएगा। तो चार्ट्स के ऊपर टेक्निकली एनालिसिस भी करेंगे और खबर के ऊपर भी सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश करूंगा। और फ्रेंड्स आपको पता होगा कि हमने 3500 के आसपास लास्ट टाइम खरीदारी की सलाह दी थी IRCTC में, उसके बाद हमने कोई भी सजेशन नहीं दिया था IRCTC में, जो कि फ्रेंड्स हमें लग रहा था कि IRCTC का जो वैल्यूएशन है वो कहीं ना कहीं ओवर वैल्यूएशन हो चुका था, ओवरबोट जोन सिचुएशन में IRCTC चला गया था फ्रेंड्स। जितनी IRCTC की जो वैल्यूएशन है वो वैल्यूएशन काफ़ी हाई हो चुकी थी फ्रेंड्स, तो इसलिए कहीं ना कहीं जो करेक्शन आना था वो काफ़ी शार्पली ही देखने को मिलने वाला था और वही फाइनली फ्रेंड्स हुआ है। तो खबर के ऊपर हम एक नज़र कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना तो बिल्कुल ना भूलें। और साथ में एक अपडेट भी दे दूँ, हमने फाइनली प्राइम सर्विस स्टार्ट कर दिया है। अगर आप हमारी प्राइम सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप इंक्वायरी कर सकते हैं प्राइम सर्विस के रिलेटेड। और फ्रेंड्स जो खबर निकल के आई है वो खबर आप लोगों के सामने है। बताया जा रहा है कि जो प्राइवेट ट्रेन्स है IRCTC की, उसके ऊपर रेगुलेटर की सिफारिश की गई है फ्रेंड्स, जो कि फ्रेंड्स ये IRCTC के लिए एक बहुत ही बड़ा झटका हो सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स जो IRCTC जो अपने हिसाब से जो कर रहा था वो अब अपने हिसाब से नहीं कर पाएगा फ्रेंड्स, जो कि अब कहीं ना कहीं रेगुलेटर को बिठाया जाएगा सबसे ऊपर में, यानी कुछ भी डिसीजन लेना पड़ेगा IRCTC को तो वो रेगुलेटर के पास परमिशन लेनी पड़ेगी, उसको बताना पड़ेगा, उसके बाद ही कोई डिसीजन लिए जाएंगे। अपनी मनमानी अब IRCTC नहीं कर पाएगा फ्रेंड्स, उसके हिसाब से जो डिसीजन लिए जाएंगे वो अब नहीं लिए जाएंगे, क्योंकि अब रेगुलेटर को बिठाने की बात हुई है फ्रेंड्स, जिसके लिए IRCTC के लिए एक बहुत ही बड़ा झटका साबित हो सकता है। और इस खबर के चलते हमें बड़ी गिरावट की सिचुएशन देखने को मिल रही है। और साथ में जैसा मैंने आपको बताया कि IRCTC का जो वैल्यूएशन था वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो चुका था फ्रेंड्स। आप समझिए फ्रेंड्स मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, कोई भी कंपनी है उस कंपनी की अगर वैल्यूएशन 100 करोड़ की है और अगर उस कंपनी की वैल्यूएशन से भी ज़्यादा अगर शेयर्स का प्राइस ऊपर चला जाता है, यानी फ्रेंड्स ओवरबॉट सिचुएशन में प्राइस चला जाता है, वैल्यूएशन से भी ज़्यादा अगर प्राइस मोमेंटम करने लगता है, तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स वहाँ से हमें बड़ी गिरावट देखने को मिलती है। और वही फ्रेंड्स के साथ हुआ। IRCTC का जो वैल्यूएशन था उससे काफ़ी ज़्यादा हाई प्राइस चला गया था IRCTC का, जिसके चलते आज हमें आठ सौ रुपये से भी ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली है। तो फ्रेंड्स, ये अपना आप में बहुत ही बड़ी खबर है IRCTC के लिए कि अब IRCTC के ऊपर एक रेगुलेटर बिठाया जाएगा जो वो सारे डिसीजन लेगा फ्रेंड्स, तो जिसके दम पे हमें गिरावट की सिचुएशन नजर आई। चार्ट्स के ऊपर टेक्निकल एनालिसिस करते हैं कि नेक्स्ट क्या पॉसिबल लेवल और टारगेट देखने को मिल सकता है और कहां तक IRCTC लुढ़क सकता है और कौन सा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेगा और कहां पे फ्रेश पोजीशन बना सकते हैं, उसके ऊपर हम डिटेल में डिस्कशन करते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं IRCTC का चार्ट मैंने डेली टाइम फ्रेम पे ओपन किया है और यहाँ पे कुछ लाइनें भी ड्रॉ करके रखी है। और यहाँ पे सपोर्ट लेवल की मैं बात करूँ तो जो पहला अच्छा सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो 4750 का एक अच्छा सपोर्ट लेवल है, जहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स तीन दिन के लिए यहाँ पे मैं IRCTC सपोर्ट लेता हुआ संभलता हुआ नजर आया था 4750 के लेवल के आसपास। तो ये अपने आप में एक अच्छा सपोर्ट लेवल है। लेकिन मैं स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल की बात करूँ तो जो अच्छा और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो फ्रेंड्स 4200 का, 4200 का एक अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। और मुझे लगता है कि अगर यहाँ पे फ्रेंड्स इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया 4750 के लेवल को, तो फिर मुझे लगता है कि 4200 के आसपास आपको IRCTC संभलता हुआ नजर आएगा। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ग्रीन कैंडल हमें शानदार देखने को मिल रही है और ये दोनों ग्रीन कैंडल के बीच में आप एक छोटी डोजी कैंडल देख रहे हैं जो कि बेस कैंडल है। कहीं ना कहीं जो प्राइस में मोमेंटम आया फ्रेंड्स, तो इतनी बड़ी हमें तेज़ी देखने को मिली और पूरी तेज़ी फ्रेंड्स यहाँ से आई थी तकरीबन 4200 के लेवल के आसपास से। तो मुझे लगता है कि यहाँ इसी लेवल के आसपास आपको IRCTC आगे आने वाले दिनों में संभलता हुआ नजर आएगा अगर यहाँ पे इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया तो। तो फ्रेंड्स आप इस लेवल के आसपास फ्रेश पोजीशन बना सकते हैं और यहाँ पे आपको खरीदारी करने के लिए एक बार आप सोच सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपने ऑलरेडी पोजीशन बना के रखी है तो लंबी अवधि का व्यू है तो आप डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका शॉर्ट टाइम फ्रेम पे व्यू है तो आपको थोड़ा बहुत तो फ्रेंड्स अगर प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए था ऊपरी लेवल पे 50%, लेकिन अब यहाँ पे गिरावट हो चुकी है तो आप थोड़ा इंतज़ार कर सकते हैं। और अगर यहाँ पे इस लेवल के आसपास संभल गया तो यहाँ से हमें जो बैक बाउंस देखने को मिलेगा तो उस टाइम पे आप थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स। अदरवाइज यहाँ से हमें बड़ी गिरावट ही देखने को मिलेगी, 4750 के लेवल को ब्रेक करेगा तभी फ्रेंड्स। तो इन लेवल को वॉच आउट कर अपना स्टडी कंडक्ट कर अपना फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल बनाए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता है ऐसी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.